दोस्तों नमस्कार, मैं अमरिंदर पटेल। बात करते हैं कांशीराम साहब की जयंती थी कल और मैं बहुत बिजी था और कुछ कारण से आर्थिक और परिस्थितियों की वजह से वीडियो नहीं बना पाया। लेकिन आपको बताना चाहूँगा उत्तर प्रदेश की राजनीति में कांशीराम साहब और मुलायम सिंह यादव के क्या संबंध थे। मैं आपको बताना चाहूँगा कि क्या चीज़ें थी, उसको समझना दलित, पिछड़े, आदिवासी, वंचित समाज के लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। आज Akhilesh Yadav Mayawati जी 2024 के चुनाव में मिले या ना मिले वो अलग पहलू है और उसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा। रणनीति क्या कर रही है मैं आपको बताऊंगा। जो चीज़ों में, जो चीज़ें मैं बोलता हूँ, जो बात राजनीति में बोलता हूँ वो धीरे धीरे सिद्ध होती है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि 38 साल पहले मुलायम सिंह ने कांशीराम को बनवाया था सांसद। बहुत बड़ी न्यूज़ मैं आपको देने जा रहा हूं कि भारतीय राजनीति में जिस तरह से उठापटक जारी है, उठापटक होती रहती थी। आपको बता बताते चलें कि जिस तरह से उन्नीस सौ इक्यानवे में जब बसपा उत्तर प्रदेश में एक मामूली ताकत थी, आज जो लोग बोलते हैं कि नेताजी ने क्या किया दलितों के लिए, वो सुनने की बात है। उन्नीस सौ इक्यानवे में जब बसपा उत्तर प्रदेश में एक मामूली ताकत थी जिसका नामो निशान नहीं था, उस समय मुलायम सिंह यादव बसपा के संस्थापक कांशीराम साहब को इटावा लेकर आए। मुलायम सिंह के समर्थन से उस जमाने में दलितों के सबसे महत्वपूर्ण नेता, शानदार नेता कांशीराम सामान्य सीट से चुनकर लोकसभा गए, लोकसभा गए थे। और इस तरह चुनावी राजनीति में मुलायम सिंह के सहयोग से कांशीराम को वह मुकाम हासिल हो गया जो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया चाहकर भी दलितों के सबसे मसीहा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को नहीं दिला पाए थे। आप समझने की कोशिश करिए, लोहिया जी चाहते थे कि भीमराव अंबेडकर आगे बढ़े, लेकिन नहीं कर पाए। मुलायम सिंह यादव ने यहाँ पे गेम कर दिया और मुलायम सिंह यादव ने कांशीराम साहब को सांसद बनवा दिया। उस चुनाव में कांशीराम साहब को एक लाख चौ एक लाख चौवालीस हजार वोट हासिल कर बीजेपी के प्रत्याशी को चुनाव में पटकनी दी थी कांशीराम साहब ने। नेताजी मुलायम सिंह यादव के सहयोग से लोकसभा चुनाव उन्नीस सौ इक्यानवे में सपा बसपा का इस तरह करीब आना भारतीय राजनीति के लिए निर्णायक साबित हुआ था। इसका असली परिणाम तब देखने देखने को मिला था जब 6 दिसंबर उन्नीस सौ बयानवे को अयोध्या में मंदिर ढा मस्जिद ढहाने के बाद यूपी की बीजेपी सरकार बर्खास्त कर दी गई। उसके बाद उन्नीस सौ तिरानवे में विधानसभा चुनाव सपा बसपा ने मिलकर लड़ा और बीजेपी को धूल चटा दी। मैं यह वाक्य इसलिए याद दिला रहा हूं कि जब आपको बता दूं ये घटनाक्रम तब तक चलता रहा जब समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष इस समय जो Akhilesh Yadav हैं स्कूल में पढ़ते रहे पढ़ते रहे होंगे। Mayawati जी ने अपने जिन भतीजों को मुलायम सिंह से मंच पर आशीर्वाद दिलाया उनका जन्म भी नहीं हुआ था। आपको बताते चले कि बहन जी आज भले ही समाजवादी पार्टी का विरोध कर रही हूँ, लेकिन नेताजी मुलायम सिंह यादव कांशीराम साहब को सांसद बनाया था। आज पूरा पिछड़ा दलित आदिवासी वंचित समाज इस चीज़ को जानता है। यही राजनीति थी, यही एक पटकथा थी कि अगर मनुवादियों से मनुवादियों से दूरी बनाना, मनुवादियों को सबक सिखाना है तो कांशीराम साहब मुलायम सिंह यादव जी की मित्रता याद करिए। कांशीराम साहब को जितना सपोर्ट मुलायम सिंह यादव ने किया, हो सकता है कि आज बहुजन समाज पार्टी के कुछ ऐसे कार्यकर्ता हो, कुछ ऐसे नेता हों, कुछ ऐसे लोग हों जो मुलायम सिंह यादव जी को गाली देते हों, लेकिन पिछड़ों के सबसे बड़े नेता माने जाते थे मुलायम सिंह यादव। और इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि 2024 का चुनाव मंडल बनाम कमंडल होने जा रहा है। Nitish Kumar, Chandrashekhar Azad को बीच में जो कांशीराम की भूमिका Chandrashekhar Azad निभाएंगे, इस चीज़ को आप मान के रखिए। चैलेंज है मेरा, मैं पत्रकारिता कर रहा हूँ, लेकिन जो परिस्थितियाँ देखता हूँ, जो समीकरण बदल रहे हैं, उसको देखकर मैं बता रहा हूँ कि Chandrashekhar Azad को आप हल्के में नहीं ले सकते। Chandrashekhar Azad आज जिस तरह जिस तरह से नेताजी मुलायम सिंह यादव ने सांसद बनाया था बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक कांशीराम साहब को, जिनकी कल जयंती थी, टाइम नहीं मिला, वीडियो नहीं बना पाया, उसी तरह Akhilesh Yadav Chandrashekhar Azad को कांशीराम की जगह पे, मुलायम सिंह यादव की जगह पे Akhilesh Yadav, कांशीराम की जगह पे Chandrashekhar Azad को संसद में भेजने की पूरी प्रक्रिया तैयार करें। रणनीति बहुत खतरनाक है, इसको लेकर भारतीय जनता पार्टी में हड़कंप मचा हुआ है। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। दलित पिछड़े आदिवासी वंचित समाज के लोगों के ये वीडियो शेयर करिए। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। में सच्चाई बड़ी कड़वी होती है, चोट करती है, तीखा लगती है, मिर्ची लगती है, लेकिन सुनने की क्षमता रखिए अगर मर्द हो तो। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।